हम लोग shrimad bhagavatam के तीसरे स्कंद के नवें अध्याय के पच्चीसवें श्लोक को पढ़ रहे हैं और ये बहुत ही स्वीट श्लोक है। क्यों? देखिए, अभी तक ब्रह्मा जी अब घबरा रहे थे, घबरा भी रहे थे कि आप भगवान आपके द्वारा आदेशित होकर आपके प्रभाव से मैं सृष्टि करूंगा, लेकिन मेरी मति कहीं मतलब आपकी लीला कथा में रहे, वहां से च्युत ना हो। भगवान उनके सामने है और भगवान ने अब तो कुछ बोला है क्या उनको? भगवान ने अब तक तो कुछ नहीं बोला। अगर आप फॉलो कर रहे हैं आठवें अध्याय से भगवान ने तपस्या की, अभी तक तो कुछ नहीं बोले हैं, एटलीस्ट इस श्लोक इसमें तो नहीं बोले। तो इससे बिल्कुल स्पष्ट होता है कि उनको हृदय में ही समझ में आ गया कि सृष्टि करना, ये उनको समझ में आ गया था कि सृष्टि करने के लिए मेरा अस्तित्व है, है ना। वो प्रश्न थे उनके कि मैं कौन हूँ, ये कमल कौन है, ये क्या है, मेरा मैं किस लिए हूँ। तो वह उनको अपने आप भगवान की कृपा से समझ में आएगा। ये हमने सुना था, महाराज भगवान तो बोले नहीं है। इस श्लोक से प्रमाण है कि भगवान बोले नहीं हैं। तो भगवान की कृपा से ददामी बुद्धि योगम, तो उनको अपनी सेवा समझ में आ गई थी कि मैं ब्रह्मा हूं और मेरा कार्य सृष्टि करना है। ये प्रभु जी कैसे समझ आए, बिना बोले कैसे समझ आए? अच्छा, सुबह उठ के बाथरूम जाना होता है कि नहीं जाना होता? तो ये, ये भगवान अंदर से ज्ञान दे देते हैं ना कि पेस्ट करना होता है। मैंने बताया था ना कि एक बार मैं उठा था और टूथपेस्ट की जगह शेविंग क्रीम उठा के लगाने लगा था। सो, तो ये भी ज्ञान भगवान दे रहे हैं ना रोज। तो भगवान ब्रह्मा जी को ज्ञान दे दिए कि तुमको सृष्टि करनी है, लेकिन वो जानते हैं कि वो डर, उनको डर लग रहा है कि अरे मैं सृष्टि करूंगा तो भगवान को भूल जाऊंगा। अब कह रहे हैं कि भगवान आप मुझसे अपने कुछ मीठे शब्दों में आज्ञा कीजिए, मुझे आज्ञा दीजिए, बोलिए कि हे ब्रह्मा सृष्टि करो। आप कहेंगे व्हाट, मतलब इतना बोलने से हो जाएगा? भगवान थोड़ा और भी बोलेंगे, but that will be sufficient inspiration for Krishna, for Brahma for his whole day. अरे आप अभी बिल्कुल माता जी लोग बिल्कुल समझ जाएंगे इस बात को। आप मान लीजिए किसी वैष्णव को बुलाते हैं घर में प्रसाद के लिए, वो आते हैं प्रसाद पाते हैं और चुपचाप चले जाएं, कैसा लगेगा हालात नहीं माता जी आप घबरा जाएंगे, पता नहीं अच्छा लगा बुरा लगा। अगर कुछ कमी भी हो वह भी कुछ बोलें तो अच्छा लगता है, माता जी अच्छा बनाए लेकिन उसमें थोड़ा सा नमक कम है, कुछ कुछ बोलें, या और मान ले कहते हैं बहुत अच्छा बनाए, या अगर कोई ऐसे मान लीजिए कहें जैसे बहुत सीनियर भक्त हैं वैष्णव हैं, कहें हम अब घर में आएंगे आप बनाइए कुछ, ये बनाइए, तो वो बो इतना बोलते हैं कढ़ी बना देना फॉर एग्जाम्पल, या चावल बना देना, कुछ भी, तो आप देखिए कितना उत्साह हो जाता है, हमको अपना मानता है तब ना कोई व्यक्ति बोलेगा। किसी व्यक्ति को आज्ञा देना मतलब उसको अपना सेवक मानना। भाई साहब ये आपको आगे हम हरिदास ठाकुर, छोटा हरिदास ठाकुर को जो भगवान दंड दी हैं या ऐसा कुछ है, या और भी जगह जब भक्त को ये समझ आ जाता है कि भगवान मुझे अपना मान रहे हैं इसलिए आज्ञा दे तुम यह करो। जब ऐसा किसी को आप कहते हो तो वो उसको कोई कह रहा है तो उसको अपना मान रहा है तब ना कहेगा ऐसा, तुम यह करो। और इसमें स्वाभाविक सी बात है, जब भगवान कहने कि तुम यह करो, मतलब जैसे ब्रह्मा जी प्रार्थना कर रहे हैं उसमें जो वो डर रहे थे कि मैं भूल जाऊंगा आपको, वो सारा प्रोटेक्शन लेकर के बोल रहे हैं कि तुम सृष्टि करो, तुम प्रभावित नहीं होगे। केवल इतना भगवान का बोलना कि तुम सृष्टि करो, तो उसमें इंक्लूडेड है कि वो सब चीज़ वो वो भगवान को नहीं भूलेंगे, वो सारी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भगवान लेंगे क्योंकि भगवान ने आज्ञा दी है। अब ब्रह्मा जी के संग कुछ गलत नहीं हो सकता, वो साक्षात आज्ञा दी। वैसे एक बात यहाँ पे केस इन पॉइंट समझ लीजिए कि भगवान ने आज्ञा हम लोग को भी दी है। कौन सी आज्ञा? मन मना भव मद भक्तो भव, मेरे भक्त बनो। ये आज्ञा है कि नहीं? मद याजी, मेरी पूजा करो, माम नमस्कुरु, मेरी मुझको नमस्कार करो, मुझ में मन लगाओ। ये आज्ञा दिख रहा है कि नहीं? और निश्चित तुम मेरे पास आओगे। अगर हम थोड़े सेंसिटिव हैं तो ऐसा नहीं कि भगवान हमारे सामने आकर के बोलेंगे तभी वो बात होगी। आपके मान लीजिए गुरु महाराज हैं और कहें, कोई उनका पर्सनल सेवक आपको बोलता है और गुरु महाराज आपको ये कहें कि फलानी फलानी कार्य को कर देना, तो आप कहेंगे गुरु महाराज सीधे बात कराओ। मैं ह्लादिनी माता जी को देख कर बोल रहा हूँ, महाराज आप, महाराज का मान लीजिए संदेश आता है कि वो उनसे कह देना कि उन्हें, उन्हें उनसे नहीं, उससे कह देना, उससे मैं और अपनी तरह उससे कह देना वो उधर जो है राधा कुंड को थोड़ा उधर जल ला के दे दे, कुछ भी कुछ भी, I am just saying something. उससे बोले, अगर, अगर उनसे बोलेंगे तो भी नहीं, उससे कह देना तो और आत्मीयता लगेगी, है कि नहीं? एकदम आपको <laughs> समझ रहे ना मेरी बात, you feel, can you feel that? तो अब जरूरी नहीं है कि आप महाराज से सीधे रिंग करेंगे, महाराज ने उस सेवा बताई, बताई कि नहीं बताई, कूद करके जाएगा सेवा करने के लिए, जाएगा कि नहीं जाएगा। अब मैं please try to enter into the shloka. तो यहां वो कह रहे हैं कि अपनी मधुर वाणी से बस इतना कह दीजिए कि हे ब्रह्मा तुम सृष्टि करो। ये बात, ये सार है इसका, बाकी वो सारी डिटेल्स तो यहाँ पे चर्चा करने वाले हम सुनेंगे। है बहुत छोटा सा श्लोक, इज़ वेरी पर्सनल। और अब देखना एक दिन भगवान आपसे भी ऐसे ही बात करेंगे। भगवान ने ये तो बोला ही है, मन मना भव मत भक्तो मद्याजी नाम, तो बोल ही रहे हैं। कुछ स्पेसिफिक सेवा भी भगवान आपको ऐसे बोल देंगे एक दिन। आप सीधे डायरेक्ट भी भगवान से बात करोगे। और यही भक्ति का प्रोसेस है कि हम एक दिन अपने को इतना योग्य बना लें, भक्ति के द्वारा इतनी योग्यता आ जाए कि सीधे भगवान हमसे बात करें। ये सारा प्रोसेस इसीलिए दीक्षा कर ले रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, इसीलिए ताकि हम इतने योग्य हो जाएं कि सीधे भगवान से इंटरेक्शन भी हो एक दिन। वो होगा गुरु महाराज की कृपा के द्वारा ही।
इतना इतना बात समझ लेना चाहिए कि जो हमको गुरु आज्ञा दे रहे हैं वह भी सीधी भगवान की ही आज्ञा है। जैसे भगवान ने बोला स्पष्ट कि जो ये Bhagavad Gita का ज्ञान दूसरे भक्तों को देता है वह सबसे अधिक प्रिय है। ये कोई मतलब कोई ऐसा नहीं कि कुछ कॉम्प्लिकेटेड बात है, ये भगवान की ही आज्ञा है। मैं इस पहले इसको थोड़ा सा समझा लेता हूँ, फिर इसका श्लोक हो जाते हैं। मैं इस पर रिफ्लेक्ट कर रहा था कि भगवान की कितनी अतिशय कृपा है कि प्रतिदिन मुझे Bhagavad Gita भागवतम पे बोलने पे मिलता है। तो स्वाभाविक सी बात है, इस बोलने के द्वारा मैं भगवान को बहुत प्रसन्न कर रहा हूँ, उसमें कोई संदेह नहीं कि भगवान इसको स्पष्ट बोले हैं। तो आप ये बताइए, जैसे हम, हम मेरी यो योग्यता नहीं है, मैं तो प्रयास कर रहा हूँ, और भगवान ने क्या बोला है कि जो इस प्रकार से Bhagavad Gita भागवत का ज्ञान भक्तों को देता है उससे पराभक्ति प्राप्त होगी और वो मेरे पास आएगा। ये मेरे शब्द नहीं है, श्लोक ढूंढेंगे तो बता सकता हूँ मैं। जो यह इदम परमं गुह्यम मद भक्ति सुविधास्ति भक्ति मयि पराम कृत्वा माम एव न संशय, बिल्कुल यही श्लोक है कि जो इस परम गुह्य ज्ञान को Bhagavad Gita श्रीमद् भागवतम दोनों ही एक ही बात है, वह मेरे भक्तों को देता है तो मेरी पराभक्ति को प्राप्त होता है। है नहीं, लेकिन परा दिव्य भक्ति को, प्रेमा भक्ति को प्राप्त करके मेरे पास आता है, इसमें कोई संशय नहीं। क्लियर? ठीक है। अच्छा, तो अब अगर ये बात सही है, अगर ये बात सही है, क्या ये बात सही है गीता की? <laughs> तो ये बात सही है, ठीक है। क्या मुझे पराभक्ति प्राप्त है? नहीं प्राप्त है, लेकिन मैं मैं कर रहा हूं, हाँ मैं कर रहा हूं। तो अब निश्चित मुझे पूरा विश्वास है कि करते करते जब हो मुझे भगवान की प्रेमा भक्ति प्राप्त होगी। ये क्लियर है सब लोग संदेश में? ठीक है, ओके। आप लोग इसमें सहायता कर रहे हैं, आप लोगों के बिना मैं बोल सकता हूं। तो यानी कि आप उस पर सिद्धांत लगाइए, जो व्यक्ति कुछ कार्य कर रहा है उसकी सहायता करने वाले को भी वही लाभ मिलता है जो करने वाले को मिलता है। गलत तो नहीं कह रहे ना भागवत? अब उत्साहित हो रहे हैं आप लोग, गॉट इट? ठीक है। तो अब आप मान लीजिए भाई प्रवचन ना करें, कोई सुन ही नहीं रहा है आपकी बात, तो जो सुना रहा है उसकी सहायता तो आप कर रहे हैं ना। अच्छा, कोई एक व्यक्ति हाथ खड़ा कर दे कि इस क्लास में आके वो मेरी सहायता नहीं कर रहा है, <laughs> तो आओ, आओ, हाथ जैसा खड़ा करेगा तो, तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि वो तो आया ना क्लास में। अग्रीड, ठीक है। जो लोग वीडियो भी ऑफ कर रहे हैं तो उत्साह लग रहा है कि अरे आज तो सौ लोग आ गए, आज सौ लोग आए, इट्स अमेजिंग, सौ लोग, पच्चीस का गुणा चार, और पता नहीं हो सकता लोग ब्लॉक हो गए कुछ लोग। <laughs> दिस इज अमेजिंग, हंड्रेड। तो हम कुछ लोग जो वीडियो ऑफ किए वो बाहर समर्थन कर रहे हैं, कोई बात नहीं हम लोग चाय पी रहे हैं लेकिन फिर भी आप सुन रहे हैं आपके समथिंग, समथिंग, हम हैं, हम हैं, घबराइए मत। तो अब आप देख लीजिए कि, और फिर यूट्यूब पे भी लोग सहायता कर रहे हैं, तो जो सहायता कर रहे हैं, सब्सक्राइब करते कुछ करते हैं, तो वो सहायता कर रहे हैं ना इस महान यज्ञ में, तो आपको प्रेम क्यों नहीं मिलेगा? और एक तरह से मेरी तो एनर्जी खर्च हो रही है, आपको तो खाली सुनना है, <laughs> नॉट ना आपको, ना तो आपको मेहनत करने की, अन्वय करना कुछ नहीं, बस सुनना है, केवल सहायता करने में इतना लाभ है। जहां कोई विरोध हो, चैट ओपन है, आप बता देना मेरे प्रति, मतलब आप।
I was so thankful. हमने कहा भाई हम क्या कर सकते हैं, भक्तों को बस भागवत ही तो दे सकते हैं, और क्या कर सकते हैं। और देखिए भले वहाँ पे क्लास कर रहा था तो थोड़ा सा आठ बजे का सिस्टम था, यहाँ हो सकता है कभी कभी सवा आठ बजे हो जाए, लेकिन I have to, I have to share this things with devotees. मैं आपको केवल इंस्पायर करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, जो चीज़ मुझे एकदम झन्नाटे से इंस्पायर कर देती है, झन्नाटा समझते हैं ना, <laughs> एकदम धमाधम इंस्पायर कर देती है प्रचार कार्य करने के लिए, I must share की। यानी कि आप भले ही किसी को भागवत ना सुना पाए, भाई नहीं, नहीं, सब नहीं बोल पा रहे, कोई सुनने के लिए आ ही नहीं रहा है, तो भी सहायता तो करना इस महान यज्ञ में, और आप दूसरों को सुना ही रहे हैं। ये कथा रिकॉर्ड हो रही है, ये यूट्यूब पे जा रही है, अभी कम से कम सेवेंटी नाइन थाउजेंड लोग उसको सब्सक्राइब कर दिए। कैन यू सी दैट? अभी तक, अभी तो पूरी हुई नहीं, सेवेंटी नाइन थाउजेंड। तो उसमें अगर दो लोग भी सुनते हैं, उससे अधिक लोग सुन लेते हैं, तो उसमें आपका सहयोग है, आपके द्वारा ही ये कथा करवाई जा रही। आप ही लोग मेरे यजमान हैं। एक भक्त को यजमान बनने का बड़ा शौक है, तो <laughs> आप ही हमारे यजमान हैं इस कथा के, और हमको देख के बहुत प्रसन्न होते हैं, सभी भक्तों को देख के प्रसन्न होते हैं। ये यजमानगिरी करनी है तो यही करिए, और इसके द्वारा आप कल्पना नहीं कर सकते कि कितना लाभ कर रहे हैं। मैं आपको प्रेरणा नहीं दे रहा हूँ, आज was, I was very enthused today. Shrimad Bhagavatam का कथा श्रवण कराना करना, ये, ये अनलिमिटेड, भगवान की अनलिमिटेड सेवा है। ये आप चौथे स्कंद में सुनने वाले हैं, भगवान के बारे में बोलना, क्योंकि उससे जीव भगवान के पास जाएगा, तो जीव के पा-, भगवान के पास जाएगा तो ये क्या अनलिमिटेड सेवा नहीं हो गया, अनलिमिटेड, अनलिमिटेड लाभ नहीं हो गया? हो गया ना। तो इसमें जो भी सहायता कर रहे हैं, स्पेशली वो सहायता कर रहे हैं जो लोग कथा में आते हैं, तो उनको भी वही लाभ मिलेगा जो बोलने वाले को मिल रहा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। So let's now hear this. छोटा सा श्लोक है लेकिन बहुत सुंदर है। तो हम लोग देखेंगे एक दिन भगवान को साक्षात। सोसावदभ्रकरुणो भगवान विवृद्ध प्रेम स्मितेन नयनाम्बुरुहं विजृम्भन्।
सोऽसावदभ्रकरुणो भगवान् विवृद्ध प्रेमस्मितेन नयनाम्बुरुहं विजृम्भन्।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माधव्य माधव्या माधव्या गिरा माधव्या गिरापनयता माधव्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्यार्गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
सोऽसावदभ्रकरुणो भगवान् विवृद्ध प्रेमस्मितेन नयनाम्बुरुहं विजृम्भन्।
सोऽसावदभ्रकरुणो भगवान् विवृद्ध प्रेमस्मितेन नयनाम्बुरुहं विजिम्भ्रन्।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
बोलिए।
सोऽसावदभ्रकरुणो भगवान् विवृद्ध प्रेमस्मितेन नयनाम्बुरुहं विजिम्भ्रन्।
सोऽसावदभ्रकरुणो भगवान् विवृद्धो प्रेमस्मितेन नयनाम्बुरुहं विजृम्भन्।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः।
उत्थाय विश्वविजयाय च नो विषादं माध्व्या गिरापनयतात् पुरुषः पुराणः। अरे वाह, जिस भक्त की हम निंदा कर रहे थे कभी क्लास में नहीं आते, वो तो दिख रहे हैं। वाह वाह, कौन है? Pitambar. <laughs> Very nice, very happy. आप लोग ऐसे बता दे, जो जो नहीं आएगा मुझे मैसेज करना, प्रभु जी निंदा करो आप, फिर तुम आ जाएंगे। Very happy to see. Okay, will go forward. एक वैसे वैसे भले बोलता हूँ, एक भक्त ने कहा दूसरे भक्त, प्रभु जी वो दलदल में हमको बाहर निकाल लिया। हमने कहा दलदल में तो आप भी, आप भी तो कथा नहीं सुनते। <laughs> हम उनको बोले नहीं ऐसे, फिर मन में सोचे दलदल में तो आप भी जो कथा नहीं सुनते, अरे अब मजा आएगा आपको। पहले से पहले शुरू बहुत। हमने कहा माता, एक माता जी को दिक्कत है, माता जी आपकी प्रॉब्लम मोह की है ना? हाँ मोह की है। <laughs> हमको पता है क्योंकि बद्ध जी केवल तीन प्रॉब्लम है, शोक, मोह और भय, और इन तीनों को गोली मार देती है भागवतम <laughs> तुरंत ही। So let's go forward now. अनुवाद। पराम सॉरी, भगवान जो कि परम है और सबसे प्राचीन है, मतलब अनादिकाल से, अपार कृपालु हैं। मैं चाहता हूं कि वे अपने कमल नेत्रों को खोलकर मुस्काते हुए वर दे। लिंक समझ रहे हैं? क्योंकि भगवान अपार कृपालु हैं, वह देख रहे हैं कि मैं मरा हूं, <laughs> मरना समझते, इतनी समय से तपस्या किया हूं, कृपा करके भगवान ने उनको दर्शन दिया है, तो इसलिए जरूर मुझे ये वरदान देंगे। जो व्यक्ति अपार कृपालु है वो तो वर देने के लिए कातर रहता है। भगवान के संग बड़ा स्पेशल गुण है, हम दीन जन, दीन जन कातर, जो दीनहीन है उन पे दया दे, दया करने के लिए वो कातर है। दीन जन, अ, कृपा आतुर, सॉरी कृपा आतुर, वो आतुर रहते हैं कृपा करने के लिए। समझ रहे? आतुर समझते हैं, परेशान है, ईगर, आग्रही है कि कृपा करें, कृपा करें, कृपा करें।
तो मैं चाहता हूं कि वे अपने कमल नेत्रों को खोलकर मुस्काते हुए मुझे वर दें। हाँ, देखिए, और एक एक चीज भगवान पूरा करेंगे। ध्यान देना कि भक्तों का मनोरथ भगवान पूरा करते हैं। आपके जितने भी मनोरथ है लिख दीजिए और आप देखेंगे एक एक करके सारी इच्छा पूर्ण होती है। Time, just wait, wait for that time, संशय मत कीजिएगा। आप में से कोई ब्रह्मा बनना चाहता है? नहीं बनना चाहता। डोंट हैव टू। एक दो बच्चा पैदा करके दिमाग खराब हो जाता है, वही वही सृष्टि बैलेंस नहीं होती। तो जब इतनी बड़ा कार्य करने का वरदान दे सकते हैं भगवान, तो फिर छोटी छोटी चीजें दे ही सकते हैं। आप ये देख रहे हैं कि ब्रह्मा जी बहुत पर्सनल रिलेशनशिप चाहते हैं भगवान से। भगवान आंखें खोलें और मुस्कुराएं। प्रभुपाद अन्यत्र कहते हैं कि भगवान की मुस्कुराहट जग, जीव इस जगत में जितने समय से है और जितने जन्मों में वो रोया है, उन आंसुओं से एक सागर बन जाएगा, लेकिन भगवान की मुस्कुराहट उस सारे शोक के अश्रु को सुखाने वाली है। सत्य बात है, सत्य बात है। मंदिर में भक्त जाते हैं तो भगवान को देखते हैं, कितनी प्रसन्नता हो जाती है, सारा शोक नष्ट हो जाता है। वे संपूर्ण विराट सृष्टि का उत्थान कर सकते हैं और अपने कृपापूर्ण आदेशों के द्वारा हमारा विषाद दूर कर सकते हैं। इसलिए हमारा विषाद समझ रहे, ब्रह्मा जी को घबराहट थी, परेशान थे कि, कि हम सृष्टि करनी पड़ेगी, अब भजन डिस्टर्ब होगा इत्यादि इत्यादि। तो बड़े घबराहट में तो कह रहे आपके आदेश मात्र से हमारा विषाद नष्ट हो जाएगा। अदभ्र करुणा, अदभ्र का मतलब होता है असीम और करुणा का मतलब करुणा। दया, दया का मतलब समझते हैं, दया का मतलब है अपना कुछ लाभ हो ये विचार किए बिना दूसरे का कल्याण करने की भावना, इसको दया कहते हैं, इसी को करुणा कहते हैं। दया करुणा एक ही बात है ना। तो भगवान के अंदर कैसा गुण है, इसको जोड़िए। दूसरे का असीमित लाभ हो, लाभ हो, हर तरह से लाभ हो, और अपना उनको कोई लाभ चाहिए नहीं, वो तो पूर्ण है। ऐसे अदर्भ करुण है भगवान। पुराण पुरुष एवं पुरातन पुरुष है, मतलब ब्रह्मा जी के भी पहले हैं। जो व्यक्ति ब्रह्मा जी के बाद हो और मान लीजिए कि वह असीमित करुणा से युक्त भी हो, वो ब्रह्मा जी का क्या वरदान देगा? समझ पाए? मान लीजिए कि भाई किसी का पुत्र होने वाला है, वो बहुत दयालु है, तो अब वो दया, वो दया तो तब करेगा ना जो पैदा होगा। जब पैदा ही नहीं हुआ तो दया कैसे करेगा? नहीं समझ पा रहे आप? पापा कहते हमारा नाम, हाँ, नाम करेगा बेटा, हाँ, ऐसा काम करेगा, तो बेटा होगा तब ना काम करेगा।
इज इट नॉट बेटा अगर कुछ बढ़िया काम करे तो पिता अपने को कृतार्थ मानता है, तो लेकिन बेटा करना पड़ेगा ना। तो भगवान तो ब्रह्मा जी के पहले ही हैं, तो ब-, ब्रह्मा जी के द्वारा कुछ सृष्टि करें और वह उन पर कुछ कृपा करे, ऐसा कुछ भी नहीं है। पुराण पुरुष हैं, वह अनादिकाल से हैं और अनादिकाल से अदभ्र करुण है। पुराण पुरुष अदभ्र करुण, समझ रहे हैं? दोनों को जोड़िए। भ-, ऐसा नहीं कि भगवान को कुछ शिक्षा दिया, अरे भैया वो आप ही के जीव हैं, जरा देखिए उनकी तरफ, उन पर कुछ दया कीजिए। हम लोग दया की शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, है कि नहीं? तब कुछ दया करना सीखते हैं। लेकिन भगवान की दया तो उनके स्वरूप शक्ति से प्रकट हो रही है। वो सब स्वाभाविक रूप से सभी जीवों के सुहृद हैं। उनको कोई सिखाया नहीं कि भाई देखो वो गीता में आप कहे हैं कि आप सभी के सुहृद हैं, इसलिए आप सभी के सुहृद होइए। अग्रीड? आप लोग कई बार प्रश्न करते हो कि प्रभु जी हम लोग सोचते हैं कि हमें सुहृद होना चाहिए, हो नहीं पाते हैं, द्वेष आ जाता है। तो भगवान तो ये प्रॉब्लम कभी नहीं बोल रहे ना। भगवान का ये स्वरूपता गुण है, अनादिकाल से गुण है, पुराण पुरुष है वो। समझ गए? पुराण पुरुष का मत ब्रह्मा जी के पहले हैं और अनंत दया से युक्त हैं। ऐसे भगवान सह असौ भगवान, सह मतलब वह भगवान जो मेरे सृष्टि करता है, असौ मतलब यह भगवान जिनको मैं देख रहा हूं, वह ये भगवान विवृद्ध प्रेम स्मितेना, विवृद्ध मतलब बड़ा हुआ, और प्रेम स्मिता स्मित मतलब मुस्कान, अतिशय प्रेम युक्त हास्य सहित, मुस्कान सहित। अब इसके बहुत सारे आशय हो सकते हैं कि मान लीजिए भगवान इसलिए भी तो मुस्कुरा सकते हैं कि ब्रह्मा जी आप व्यर्थ ही डर रहे हैं। जैसे अभी आप आगे सुनने वाले हैं, टीका में आएगा कि वो जो ज्ञान के बारे में आप सोच रहे हो, ज्ञान मैं आपको पहले ही दे चुका हूँ। तो ब्रह्मा जी फिर कहेंगे कि तो मुझे दिख क्यों नहीं रहा है, वो सब आगे आप देखेंगे। तो आप फालतू में डर रहे हैं, समझ रहे हैं मेरी बात? तो भगवान अफेक्शन, इसमें अफेक्शन आएगा, अरे क्यों डर रहे हो, मैं तुमको पहले दे चुका हूँ। तो अब ये जब इस प्रकार की प्रार्थना ब्रह्मा जी कर रहे हैं कि भगवान प्लीज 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 आपकी लीला मुझे, लीला कथा मुझे नहीं भूले, will not that evoke more affection in the Lord? आप भगवान के सामने रोज प्रार्थना करें जाकर कि भगवान प्लीज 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 मुझे माया से बचाइएगा, बस बारह घंटे, अठारह घंटे, दस घंटे तो मैं सोता हूँ, <laughs> नहीं, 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 सात, छः सात घंटे सोता, अठारह घंटे बचा लिए, प्लीज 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 आप नहीं बचाएंगे तो मैं तो गया, मैं तो बहुत वीक हूँ, प्लीज। क्या कृष्ण ऐसा, क्या भगवान तो सहज प्रेम करते हैं सभी जीवों से, लेकिन कोई इस प्रकार से प्रार्थना करेगा तो भगवान का प्रेम और उस व्यक्ति के प्रति नहीं बढ़ जाएगा? आप समझ रहे हैं ना? तो विवृद्ध प्रेम स्मितेना, भगवान अब बढ़े हुए प्रेम से युक्त हास्य के द्वारा या स्मित मुस्कान के द्वारा, और नयनाम्बुरुहम, अपने नयन को, नयन प्लस अम्बुरुहम मतलब जो अम्बु पे उगता है अर्थात कमल, अपने कमल नयन को विजृंभन विकसित करें अर्थात खोलें। आंखें बंद हैं भगवान की, मतलब खुली रही थी, हल्की हल्की खुली थी, और पूरा खोलें। देखिए आंख का बड़ा प्रभाव है, कई बार याद रखना इस बात को, हर दिन याद रखना, भगवान की आंख में दो विशेष शक्तियां हैं।
एक भगवान की आंख में हल्की सी लालिमा भी होती है, तो वह रजोगुण को निश्चित करती है। वो रजोगुण किस प्रकार का है? दिव्य, मतलब वह जीवों के अंदर, भक्तों के हृदय में भगवान की सेवा की कामना को जागृत करता है। Not in a wrong sense, कामना means service, desire to serve Krishna. तो ये भगवान की आंखों की विशेषता है। और, और ये, ये भी है, भगवान की आंखें उनकी संताप को दूर करती है। कमल से एक उपमा दी जा रही है क्योंकि कमल ताप को दूर करता है। तो ऐसे, और स्पेशली कमल खिला हुआ हो तो और खिले हुए कमल को देखिए और बंद कमल को देखिए, बहुत अंतर होता है। कभी देखा है हमने घर में भी देखा है कि कमल बंद लाए जाते हैं तो उसको खोल करके भगवान को अर्पित करते हैं। आप कभी ट्राई करके देखना, अगर किया हो तो बहुत अच्छा लगता है। जो कुछ बोलता हूँ तो उसको ट्राई भी कीजिए, एक दो कमल लाइए भगवान के लिए या चार कमल जो भी, और उसको खोल दीजिए तो बहुत अंतर देखेंगे। बंद कमल और खुले कमल में बड़ा अंतर होता है। आप लोगों ने देखा है कभी? देखा होगा आप लोग वहां से आइडिया लिए थे, हॉस्पिस में माता जी कमल को खोल खोल के सेट करके रखती थी। यहाँ भी लाकर हम लोग करते हैं ऐसे तो बड़ा सुंदर लगता है, वो बहुत सुंदर लगता है खिला हुआ कमल। तो खिले कमल का सौंदर्य और अधिक होता है। इसलिए कह रहे हैं कि ऐसे खिले हुए विकसित सॉरी अपनी आंखों को खोलें। उसके बाद कहते हैं क्यों? विश्व विजयाय च, तथा इस जगत की सृष्टि तथा च द्वारा इंगित मुझ पे अनुग्रह। क्या मतलब है इसका? देखिए विश्व विजय का मतलब क्या होता है यहाँ पे? <laughs> प्रश्न ये है, अभी तो कोई है ही नहीं तो विजय किसे प्राप्त करेंगे? आप यह तो नहीं कहते हो कि जो खाली भूमि है वहां गए और किसी पे विषय विजय प्राप्त की, विचार नहीं बात है ना। <clears throat> यस नो, जब कोई है ही नहीं तो जीतेंगे किस पे? और ब्रह्मा जी आज तक कभी युद्ध किए हैं? आप विचार कीजिए, विजय मतलब हम सोचते हैं तुरंत युद्ध करना है ना, तो ब्रह्मा जी तो कभी युद्ध करते नहीं, तो ब्राह्मण है, वो युद्ध करने का काम होगा नहीं। तो विश्व विजय का अर्थ युद्ध के क्षेत्र में, युद्ध के अर्थ में तो हो नहीं सकता है। तो यहां पे सृष्टि के अर्थ में कैसे है? देखिए आप लोग, माता जी लोग भी समझेंगे, आप लोग कोई नई डिश बनाती हैं और वो बढ़िया बन जाती है, उसमें उसको बनाने में हार नहीं होती है ना, विजय मानती हैं कि नहीं मानती हैं? वहां कोई युद्ध कर रही हैं किसी से? हाँ, ये <laughs> we made something nice for Krishna. तो यानी कि सृष्टि के कार्य में मैं पराभव को प्राप्त ना हूं, यह है विश्व विजय का अर्थ। समझ पा रहे हैं कि विश्व विजय का अर्थ जगत की सृष्टि कैसे हो रहा है? जब मैं इसको देखा, मैंने कहा ये लिंक क्या है? तो उसमें चक्रवर्ती बात समझाते हैं कि मैं विश्व की सृष्टि के संबंध में पराभव को प्राप्त न हूं। तो झगड़ा किसी व्यक्ति से नहीं है, जो, जो उनको बनाएगा वो आपस में भले झगड़ा करते रहे, लेकिन झगड़ा लोगों से नहीं है, झगड़ा उस सृष्टि के, झगड़ा मतलब वो जो कठिन कार्य है सृष्टि का, उसमें मैं हार नहीं, हारू नहीं।
इज इट नॉट? समझ में आ गया? विश्व विजय मतलब विश्व की सृष्टि के कार्य में मैं पराभव को प्राप्त ना हूं, और च का मतलब मुझ पर अनुग्रह करें। मतलब एक वरदान ये मांग रहे हैं कि मैं विश्व की सृष्टि के कार्य में हारूं नहीं, कहीं नहीं हारूं, एक। और दूसरा च मतलब यह करते हुए भी जो मैंने आपसे मांगा था कि आपका अनुग्रह मुझ पर हो, मैं आपकी लीला कथा को बिल्कुल भी नहीं भूलूं, वह अनुग्रह भी मुझ पर कीजिए। और उत्थाय मतलब उत्थान के लिए, पूरे जगत के उत्थान के लिए, पूरे जगत का उत्कर्ष हो, सब वृद्धि को प्राप्त हो, उसके लिए माधव्य, माधव्य मतलब मधुर, माधव्य का मतलब माधुर्यमय, अब यानी अपनी सुमधुर गिरा यानी वाणी द्वारा नह विषादम अपनयात, मेरा खेद दूर करें कि सृष्टि कैसे होगी और सृष्टि करते हुए भी मेरी कहीं मति डिस्टर्ब ना हो जाए, ये सारी परेशानी मेरी है, इनको आप सब दूर कीजिए। सो सो सह असौ, वह वह मेरे सृष्टिकर्ता भगवान, वह यह भगवान जो मैं दिख रहे हैं, जो कि अदभ्र करुणा, जो असीमित करुणा से युक्त हैं, वो भगवान विवृद्ध प्रेम स्मृति न, बढ़े हुए प्रेम से युक्त हास्य के द्वारा नयनाम्बुरुहम विजम्बन, अपने कमल नयनों को खोले, विकसित करें, खोले। कमल का विकास कर समझते हैं, कमल का विकास मतलब खुलना। Beauty of flower blossoms in nature and it manifest in the form of flower. ऐसे हमारी बाथरूम की बाल्टी में लिखा हुआ है <laughs> तो उससे मैं आपको बता रहा हूँ। Beauty of flower blossoms in nature and blossoms in the form of flower. <laughs> समझ गए ना, इंग्लिश समझते हैं, समझ गए होंगे आप। उत्थाय, जगत के कल्याण के लिए ऐसा करें, यानी भगवान और जग, हाँ, जगत के कल्याण के ऐसा करें। विश्व जाय मतलब विश्व की सृष्टि के कार्य में मैं पराभव को ना प्राप्त हूं, ऐसा इसके लिए। और च मुझ पर अनुग्रह करने के लिए, न विषादम मेरे विषाद को, ब्रह्मा जी के विषाद को, हमारे विषाद को, और कोई था नहीं। माधव्य अपनी मधुर माधुर्यमय वाणी से, है ना, ये कहते हुए कि हे ब्रह्मा सृष्टि करो, इसी में सारा माधुर्य सटा लिए, हटा लिया भगवान ने। गिरा वा, अपनी वाणी, माधव्य गिरा मतलब मधुर वाणी के द्वारा अपनयात मेरे विषाद को नष्ट करें। पुर, पुरुष पुराण मतलब आप पुराण पुरुष हैं, ऐसा करें। आप नहीं करेंगे तो कोई और है भी नहीं करने वाला, ठीक है। सारा दर्शनी श्री श्रीधर श्रीधरी इसलिए नहीं लिए क्योंकि वो अन्वय में ही पूरा हमने इसको ले लिया, वो अलग से नहीं कुछ बताने की जरूरत है। सारा दर्शनी कृपा कटाक्ष एवं कृपापूर्ण उपदेश द्वारा दास निसंशय ही आनंदित होगा, अतः ब्रह्मा दोनों के लिए प्रार्थना करते हैं। अभी बड़ी सुंदर बात है, जब हम भगवान के विग्रह के सामने जाते हैं तो उनका कृपा कटाक्ष तो मिलता है। वैसे भी भगवान की भक्ति करते हो तो भगवान का कृपा कटाक्ष मिलता है, लेकिन उनके कृपापूर्ण उपदेश भी चाहते हैं, तब दास आनंदित होता है।
यही चीज आपको अपने गुरु महाराज या वैष्णव पे भी लागू करनी होगी। केवल उनके देखने से काम नहीं चलेगा, देखने से भी लाभ होगा और उपदेश से सबसे अधिक लाभ होगा। ओके, अतः ब्रह्मा दोनों के लिए प्रार्थना करते हैं। बहुत से बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। केवल देखने से काम नहीं चलेगा। भगवान भी अर्जुन के सामने थे, देख ही रहे थे, देख रहे थे कि कैसे शोक में बेटा अर्जुन जो किसी के सामने गिरे नहीं, वो उठ नहीं पा रहे हैं। प्रथम अध्याय Bhagavad Gita का देखा था ना, बैठ गए और उठ नहीं पा रहे थे। श्लोक भूल गया मैं, आखिरी श्लोक में थे ना कि वो तूष्णीम बभूवः ऐसे करके, वो ऐसा बोल करके, न योत्स्य इति गोविंदम उक्त्वा तूष्णीम बभूवः, मैं युद्ध नहीं कर पाऊंगा। या दूसरे अध्याय की शुरुआत में ही है कि मैं युद्ध नहीं कर पाऊंगा हे गोविंद, मैं उसका बैठ गया। न योत्स्य इति गोविंदम तूष्णा तूष्णीम उक्त्वा तूष्णीम बभूव, यह बोल करके बैठ गए, वो उठ नहीं पा रहे थे। तो उनका शोक नष्ट हुआ भगवान के आदेश से। भगवान डांट भी लगाए, जो कुछ करना था किए, उस उपदेश के द्वारा वो बोले ना कि नष्ट मोहा स्मृति लब्ध्वा तत्प्रसादात मया च्युतः, मेरा मोह नष्ट हो गया है, मुझे स्मृति प्राप्त हो गई कि मैं आपका सेवक हूँ और आपके वचनों को सुन करके नष्टो मोहा स्मृति लब्ध्वा तत्प्रसादात मया च्युतः। आगे क्या श्लोक है? गत संदेह करिष्ये वचनम तवा, मैं आपके वचन, मेरा संदेह चला गया है और मैं आपके वचन के अनुसार करूंगा। तो आप समझ लीजिए कि भगवान के उपदेश से बहुत बड़ी सहायता मिलती है। स्थितोस्मि गत संदेह करिष्ये वचनम तव, समझ में आ गया? तो यही बात वह है, और यही ब्रह्मा जी चाहते कि भगवान जो मैं तो समझ रहा हूं मुझे करना क्या है, लेकिन आप भी बोलिए कि ये करो। हे प्रभु, ये बहुत अच्छी बात परम पूज्य सचिनंदन महाराज कह रहे थे कि हम सभी को वैलिडेशन चाहिए कि हम लोग क्या सही स्तर पे हैं। और महाराज और बोले, लेडीज वांट मोर। <laughs> समझ गए, पुरुषों को सभी को वैलिडेशन चाहिए कि हम लोग सही कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं, और लेडीज वांट मोर। तो Bhagwat katha में माताओं जी को और चाहिए क्योंकि संशय आने का संभावना है। और ये प्रभुपाद कहते हैं शुरू हो रहा दुर्गा जी से, दुर्गा जी को संशय है, सबसे श्रेष्ठ उपा-, उपास्य कौन है? तो वहां पर शिव जी कहते हैं आराधना नाम सर्वेशाम विष्णु आराधनाम परम तस्मात् परतरम देवी, हे देवी, <laughs> देवी दासी देवी त-, तदीय नाम सर समर्चनम। तो वहीं से चल रहा है कि संशय बना ही रहता है। वहां सती को संशय था, संशय बना रहता है, तो इसलिए ज्यादा भागवत सुनना चाहिए माता जी लोगों को, वैसे सभी को सुनना चाहिए। ये महाराज के शब्द थे, हमको बड़ा अच्छा लगा था। किसी माता जी का कोई विरोध हो तो बताइएगा। संशय बना रहता है, सही बोल रहे हैं कि नहीं, गलत है कि नहीं, ऐसे तो बात जितना सुनेंगे तो फिर विश्वास और अधिक बना रहेगा। जब ब्रह्मा जी कहते हैं बोलिए, हे प्रभु अपने नेत्र कमल विजृंभन अर्थात खोल कर उठिए, खोलिए, ताकि मैं विश्व विजया, विश्व विजयाय अर्थात इस विश्व में सर्वत्र सृष्टि करते समय पराभव को न प्राप्त हूं। विश्व में हर जगह जहां, अब वहां कॉलोनी बसाए। <laughs> यहाँ इंटरेस्टिंग है, एक जगह एक व्यक्ति ने सत्रह लाख रुपए दे दिए अपने मकान को बुक करने के लिए। अब वो जो बिल्डिंग बन रही थी वो बंद हो, बिल्डर भाग गया, <laughs> वो पैसा डूब, वो पैसा डूब गया। तो इसी विश्व के एक स्थान में कॉलोनी नहीं बन पाई। हम यही देखते हैं, यहाँ से, यहाँ से जाके सीधे राइट लेके लेफ्ट लें तो एक कॉलोनी बन रही है, बन नहीं रही, मेरे ख्याल से स्थिर हो गई, वो स्थगित हो गई है। तो भगवान ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि अब हम कहीं आवास विकास <laughs> कॉलोनी बनाए तो वो बंद नहीं होनी चाहिए, पूरी बन जाए, है ना। और क्या सामर्थ्य है। अब आप बताओ, चलो विश्व विचार कीजिए, मैं कहूं कि आ, मैं एक नया प्रोजेक्ट डाल रहा हूं, समुद्र के अंदर कॉलोनी बनाऊंगा, कोई पैसे डालेगा यहाँ पे? <laughs> Anyone please raise hands, what you like to invest? एक रुपया आल्सो, एक रुपया तो चलो फेंक देंगे आप, तो गंगा जी में फेंक देते हैं। <laughs> तो आप बताइए, मैं गंगा जी में, अच्छा गंगा जी में बनाऊंगा तब? और आप ये बता दीजिए कि गंगा जी में कॉलोनी नहीं है, क्या समुद्र में कॉलोनी नहीं है? अब देखिए, ये एग्जाम्पल मैं सोच के नहीं आया था, लेकिन है ना सटीक एग्जाम्पल, ये मेरे चित्त में था ही नहीं। लेकिन बताइए, ब्रह्मा जी ने सिर्फ कॉलोनी बनाई है कि नहीं समुद्र में? बहुत लोग रह रहे हैं, मतलब वेल्स और डॉल्फिन्स और क्या क्या, तो क्या उनको पराभव प्राप्त हुआ? अच्छा चलिए मैं कहूँ कि सूर्य में कॉलोनी बनाऊंगा तब, तब जानते हैं कि सूर्य में भी कॉलोनी बनी हुई है, तीनों लोकों में कहाँ कहाँ हर जगह नरक तक भी कॉलोनी बनी है। <laughs> कुछ लोग जगत में हैं वहां पे, मोरा ये अभिलाष नरक, नरक देश दियो वास, उसमें लगे पड़े ऐसे काम करने में जो नरक की प्राप्ति जरूर हो जाए, तो वहां भी है ना। कोई अब बताइए, कोई कहे कि ऐसे जगह में जहां पे कढ़ाई में लोगों को उबाला जा रहा हो, तो वो ऐसी कॉलोनी में कौन रहना चाहेगा? लेकिन ऐसी भी है कॉलोनी, वो भी सृष्टि की है ब्रह्मा जी, वहां भी कोई पराभव नहीं है, पक रहे हैं वहां पे लोग। <laughs> लोग बोलते रहते हैं वहाँ पका रहे हो, पका रहे हो, बेटा तुमको अभी, अभी तो तुम पके नहीं हो, तो पकाया जाएगा तुमको अच्छी तरह से वह जो काम कर रहे हो। तो आप समझ गए कि ब्रह्मा जी ऐसी अद्भुत सृष्टि कर दी है, समझ आ गया, कहीं पराभव को प्राप्त नहीं हुए। अच्छा, च शब्द से संकेत मिलता है कि भगवान को अपने नेत्र इसलिए भी खोलने चाहिए ताकि ब्रह्मा जी की अन्य इच्छा अर्थात पूर्वोक्त तो सतत भगवत स्मरण भी सिद्ध हो। ये भी स्पष्ट है भाई, मैं विश्व को पराभव को प्राप्त नहीं हूं, ठीक है, लेकिन मेरा, मेरा पराभव इसमें हो जाएगा कि मैं आपको भूल जाऊं। पराभवस्तावदबोध जातो यावन्न जिज्ञासतम आत्म तत्व। भगवान कहते हैं वो वह व्यक्ति तब तक पराभव को प्राप्त होता रहेगा जब तक वो आत्म तत्व की जिज्ञासा नहीं करेगा। तो यह तो जीव का सबसे बड़ा पराभव है कि वह भगवान का विस्मरण कर ले, विस्मरण हो जाए, तो वह भी नहीं होना चाहिए। सृष्टि कार्य में भी मैं नहीं हारूं और भगवान आपका स्मरण करने में भी मैं नहीं हारूं। ठीक है, ये क्यों हैंड रेज कर रहे हैं?
जैसे बुरा नहीं मानेगा, लेकिन मान लीजिए कोई माता जी किसी बच्चे को जन्म देती हैं और भगवान को भूल जाती हैं, तो जन्म देने में तो उनकी हार नहीं हुई, लेकिन अगर भजन भूल गई तो हार हो गई कि नहीं? अब तो बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ गया ना। I think is not a better, better example than this. जानते हो कैसे एग्जाम्पल आया ये? जिन भक्त ने भी हाथ तेज किया था, she is about to give birth to a child, and that reminded me of this point कि सृष्टि करने में नहीं हारी, संतान बड़ी अच्छी हुई, लेकिन अब जप करना भूल गई, भगवान को भक्ति करना, वो नहीं कह रहा हूँ कि वो ऐसा कर रही है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अगर वो भूल जाए ऐसा तो, तो हार हो गई ना। और ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है? जगत में लोग करिए ना, हम बच्चा पालें कि भगवान का नाम जप करें। हमारे घर के सामने एक माता जी कहती है ये हमारा बच्चा ही माला है। हमने कहा अच्छा अच्छा कैसा तो लिखा है, तो इसका मतलब सभी लोग जिनके बच्चे उसे वैकुंठ की प्राप्ति कर रहे हैं, बल्कि वो खुद बोलते हैं ये जब से लड़का हुआ नरक हो गया जीवन। तो ये कैसे माला जो नरक की प्राप्ति करा रही है, दैट्स इंसिडेंटल। एनीवेज, तो यह हार भी मेरी नहीं होनी चाहिए। माधव्य अर्थात माधुर्मय, अर्थात इस विश्व की सृष्टि करो, इस प्रकार के आदेशमय वाक्य द्वारा मेरा विषाद दूर कीजिए। आप विचार कीजिए, अर्जुन का प्रश्न था जिससे मेरा पक्का श्रेय हो, यत् स्यात् श्रेय निश्चितम में ब्रूहि, ऐसा बोलिए। तो अर्जुन परेशान थे कि मेरा श्रेय कैसे होगा और निश्चित होना चाहिए। तो वह विषाद कैसे नष्ट हुआ? मन मना भव मत भक्तो इत्यादि श्लोक से। तो भगवान आज्ञा, बेटा यह करोगे तो तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। जैसे समझिए, जब हम रोगी होते हैं तो दुखी होते हैं ना, तो अब आपको एक वैद्य क्या बोलता है, देखो भाई यह करो कि यह दवा खाओ और ये, ये मत, एक मतलब चीज मत खाना, ये खाना करते हैं। आप देखें कि वो आदेश प्राप्त करके ही आप सुखी हो जाते हैं कि अरे वाह यार, अब तो मेरी बीमारी ठीक हो जाएगी। अग्रीड? नहीं काट सकते इस बात को कि आपने अनुभव किया है, वाह मेरी बीमारी का पक्का इलाज मिल गया। और जब भगवान बोल रहे हैं वो तो, वो तो अमोघ है, वो तो ऐसा नहीं कि ट्राई करके देखो, मन मना भव मत भक्त, तो ट्राई करके देखो तुम सही होगे कि नहीं होगे। अरे बहुत लोग गए हैं, बहवो ज्ञान तपसा पूता मद भाव मागतः, बोल चुके हैं भगवान। जो भगवान जो उपाय बोलते हैं वो ट्राइड एंड टेस्टेड है। समझ रहे हैं बात? मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं कि अब वैद्य के बाद आप पहली बार जा रहे हो, उससे पहले बहुत लोग आ चुके हैं और बहुत को ठीक कर चुके हैं। आप गए थे ना, वेदवाद नहीं गई थी डॉक्टर के पास, तो उनको जो समस्या थी तो कहते हैं डॉक्टर साहब बिल्कुल शांति से बैठे होते हैं, <laughs> उनको कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि ऐसे बहुत से लोगों को ट्रीटमेंट कर चुके हैं। He knows the exact medicine. तो जैसे ही वैद्य का आदेश मिलता है, आप आदेश लेने ही जा रहे हो ना वैद्य के पास, तो आप खुश रहते हैं, हाँ अब हमको अपनी बीमारी का इलाज मिल गया। हमेशा नहीं मिलता है, लेकिन अगर सदवैद्य है और आपकी बीमारी का इलाज जानता है तो उस आदेश के द्वारा ही विषाद नष्ट कर देता है। बहुत प्रेम से भी बोलते हैं भगवान ने, जा ऐसे नहीं, जा जाकर के, जाके मर, जाकर के सृष्टि कर, ऐसे नहीं बोलते हैं भगवान। समझ ना, ऐसे लोग बोलते हैं, वो हो सकता है जाओ खाना, घर में लोग ऐसा बोल सकते हैं, बट नॉट लाइक दैट। बहुत मधुरता से कृष्ण बोलते हैं। नोट, ये बाल प्रबोधिनी से, बड़ा सुंदर है। प्रार्थना करने पर भी भगवान के भाषण के बिना संतोष लाभ न कर पाने के कारण उनके वचन के द्वारा स्वसंतोष की प्रार्थना करते हैं श्लोक से। समझे आप कितना सुंदर लिंक है कि भाई वो प्रार्थना की मेरा दिक्कत नहीं हो और ये उसको सृष्टि करना शुरू कर देते। ना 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 ना, जब तक आप कुछ बोलेंगे नहीं तब तक नहीं, वैलिडेशन की बात नहीं, जब तक भगवान स्वयं नहीं बोलेंगे तब तक ब्रह्मा जी को संतोष नहीं होगा। देख रहे हैं कितना प्रेम का मतलब रिले वो है, क्या कहते हैं, रेसिप्रोकेशन है। कुछ बोलिए, कुछ बोलिए, कुछ बोलिए, ठीक है। अरे किसी और को पूछ लो भाई, हम ही से क्यों बुलवा रहे हो? तो कहते हैं आपके बिना कोई नहीं है जो मेरे विषाद को दूर कर सकता है। इस आशय से कहते हैं पुरुषा पुराण। क्यों बताइए क्यों नहीं है? क्योंकि ब्रह्मा जी के पहले कोई था ही नहीं। पुरुषा पुराण मतलब अनादि पुरुष जो हमेशा से रहते हैं। एक और बात है, जो व्यक्ति, एक मिनट ऐसे देखिए, ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि उनके विषाद को भगवान के अलावा कोई नष्ट नहीं कर सकता है, और हम मूर्ख सोच रहे हैं कि हमारे विषाद को भगवान के अलावा कोई और नष्ट कर देगा। अरे वो विषाद बढ़ाएगा आपको। तो कहेंगे वैष्णव का आश्रय क्यों लेते हैं? वैष्णव आपका विषाद खुद नहीं नष्ट करते हैं, वो आपको भगवान से कनेक्ट करते हैं। समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ जो भागवत बोली जा रही तो मैं किसी का विषाद नष्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं अपना ही विषाद नष्ट नहीं कर सकता, दूसरे क्या करूंगा? समझ रहे हैं मेरी बात? वैद्य आपको ठीक नहीं करता है, वैद्य आपको दवा से कनेक्ट करता है। अग्रीड? जहां भैया देखो हम ओपन डिस्कशन कर रहे हैं, अगर कोई आपको विरोध हो तो आप बोल दीजिएगा। आपको भगवान, भक्त लोग जीवों को भगवान से कनेक्ट करते हैं। I am speaking on Bhagavatam, हम भगवान के बारे में बोल रहे हैं, तो आपको भगवान की स्मृति करा रहा हूं, करने का प्रयास कर रहा हूं, मेरी भी हो रही है। तो जब तक भगवान का संपर्क जीव को नहीं होगा तब तक जीव का विषाद नहीं जाने वाला। तो यह ब्रह्मा जी से सीखना चाहिए। हम ब्रह्मा जी किसके पास जाते? तो ब्रह्मा जी से सीखना चाहिए, जो हमारा विषाद है, हमारा दुख है, हमारा शोक है, वो भगवत संपर्क से ही जाएगा और किसी चीज से नहीं जा सकता। माथा मार सकते हैं हम लोग, लेकिन जाने वाला नहीं है। और कितनी दुख की बात है कि जगत में सो कॉल्ड लाइफ कोचेज होते हैं and they coach people to forget Krishna. और अद्भुत बात है कि ऐसे लोग कोचिंग प्राप्त करके बोलते भी कि हम ऐसी प्रसन्नता को प्राप्त नहीं हुए जो आ, जो पहले कभी थी, मतलब कभी हम ऐसे प्रसन्न हुए, तुम कभी प्रसन्न हुए ही नहीं हो। Unless you connect to Krishna you can not be happy, you can not be happy. कोई आपको कहे कि मैं आपको, मान लीजिए मैं चश्मा दे रहा हूँ कि भाई साहब मैं आपको हाथी दे रहा हूँ, और आप मान लेंगे हाथी, सुंदर माता जी हाथी है, नहीं इनको नहीं पता, साइंटिस्ट प्रभु आप बताइए <laughs> ये हाथी है। अब कोई मैं ये रिसर्च करके क्या प्रूव कर सकता है ये हाथी है? ये हाथी नहीं, ये चश्मा है।
तो कोई आपको उल्लू बनाए कि भैया ये हाथी है, ये हाथी है, ये हाथी है, और हम मान लें हमको हाथी मिल गया, हमको हाथी मिल गया, तो बेवकूफ़ी है कि नहीं? तो ये जगत में है, चीटिंग चल रही है, लोग चीटेड होना चाहते हैं। भगवान की विस्मृति, ध्यान देना, कोई भी व्यक्ति आपको भगवान से विस्मृत करा रहा है तो आपको सुखी नहीं कर सकता। तो आप कहेंगे प्रभु जी आप भी तो कहते हैं कि प्राणायाम करो, हम खुद भी करते हैं, सूर्य नमस्कार करो, उससे भगवान का कनेक्शन क्या है? भाई देह ठीक रखते हैं, इससे हम भगवान की भक्ति ठीक से कर पाते हैं। नहीं तो आप महसूस करेंगे प्रभु जी माइग्रेन हो रहा है और जप नहीं कर पा रहे हैं। समझ गए ना बात? तो उसका उद्देश्य भी केवल कृष्ण से, कृष्ण की भक्ति करने के लिए है, बस। ये नहीं कि दिन भर बैठ के हम प्राणायाम ही करते रहते। हमने बताया ना, सांस लेने के, सांस लेके जप कीजिए तो एक व्यक्ति जो सोने में निष्ठ थे <laughs> खूब एक ही दिन में मैसेज किया, प्रभु जी तो बहुत बढ़िया है, सारी नींद गायब हो गई, वेरी नाइस। अब वहां ये बात इसलिए कही गई ताकि आपकी भक्ति अच्छी हो जाए। उसका उद्देश्य यही था कि आप भक्ति भी करने में सहायक हो जाए, नॉट दैट कि हम यहाँ पे कोई अष्टांग योग का क्लास करने वाले हैं। Make sense to the devotees? Okay, यह आपके लिए उचित ही है। मान लो भगवान कहें कि ऐसा क्यों करूं, भाई हम बहुत डिस्टर्ब है, लक्ष्मी जी से बात कर रहे हैं, हम आपके पास और टाइम नहीं बात करने का, तो अपना काम करो, डिस्टर्ब मत करो यार लक्ष्मी, अब हम गुफ्तगू कर रहे हैं <laughs> ना, ना तो कहे नहीं, ये आपके लिए उचित है। इस आशय से कहते कि अदभ्र करना अर्थात कृपा सिंधु। <laughs> समझिए आप ना बात। जब मैं ऐसा बोल रहा हूं, देखिए आप समझिए बात, दया का मतलब क्या है? मैं अभी मान लो पानी मांगूं और आप दाल चावल ले आओ तो ये दया है? <laughs> मैं कहूंगा अरे भाई हम प्यास से मर रहे हैं, भैया दाल चावल नहीं चाहिए। दया मतलब जिसकी जो आवश्यकता है वह देना, तब उसको दया कहा जाएगा ना। अग्रीड है ना? मैं यहाँ पर क्या, आप क्या कहते हैं, आप लोगों को फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ाने लग जाऊँ, जो कि मैं भूल गया हूँ, खाली शब्द याद है, तो कहेंगे ये क्या पढ़ाने लगे, दिमाग खराब हो गया इनका, हम यहाँ भागवत सुनने आए कि फ्लूइड मैकेनिक्स? तो आप समझिए, मैं आप लोग भागवत सुनने के लिए आए हैं, तो हम भागवत सुनाएंगे तो ये सहायता होगी ना। तो यहाँ पे जो ब्रह्मा जी चाहते हैं वो भगवान के लिए करना मुश्किल नहीं है। मे ध्यान सुनना, मेरे लिए भगवान से बात करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन भगवान के लिए मेरे से बात करना मुश्किल नहीं है। आप लोग स्वीकार करते हैं कि अगर भगवान चाह ले तो कल ही आपसे बात करना शुरू कर देंगे? हाँ सॉरी, <laughs> कल क्यों, भगवान के क्यों, अच्छा आज क्यों नहीं? डू यू अग्री? क्या आपकी आज रात सप, शाम सपने में नहीं आ सकते हैं? <laughs> क्या जरा सारा दही नहीं पी सकते हैं? <laughs> अच्छा ये बताओ, कभी सपना आया है ऐसा कि कीर्तन में बैठे हैं, कथा कर रहे हैं? कभी कभी आया होगा, तो अब कभी कभी आता है तो खुश है, तो क्या आ ही सकता है? Is it not? How can you say कि आज आपको वैकुंठ नहीं ले सकते? भगवान के लिए ऐसा कौन सा कार्य है कि ना करें? हम भगवान से बात सीधे नहीं कर सकते, मतलब हम बोल सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन देयर इज अ लिमिटेशन। हम भगवान को सीधे नहीं देख सकते, लेकिन भगवान तो जब चाहे दिखा सकते हैं।
तो भगवान अदभ्र करुणा है, हमने इतनी मेहनत की, ब्रह्मा जी मतलब सोच रहे हैं इतनी मेहनत की है, तपस्या किया हूँ, आपको प्रणाम कर रहा हूँ, शरणागत हूँ, आप प्रणत प्रिय हैं, आप जरूर कृपा करेंगे। आप वैसे भी प्रणत प्रिय हैं और अधर्म अदभ्र करुणा, आपकी करुणा तो वैसे ही फ्लो करती रहती है जीवों के ऊपर, तो मुझ पर आप जरूर करुणा करेंगे। मैं तो कुछ नहीं बोल रहा हूँ, बस इतना कह रहा हूँ कि आप कुछ बोलिए, ज़्यादा थोड़ा मांग रहा हूँ, इतना ही बोल रहा हूँ कि आप अपने मुख से भी कह दीजिए कि सृष्टि करो। ये कुछ ज़्यादा है, तीन चार दो शब्द बोल दीजिए। देख रहा है मुझे याद आ रहा है, हम लोग उधर थे नोएडा की रथ यात्रा में, तो परम पूज्य लोक, लोकनाथ महाराज जी उस पे आए रथ पे, तो भक्त ने बोला ऑर्गेनाइजिंग टीम ने कि महाराज जी अब दो शब्द बोलेंगे। तो महाराज ने कहा देखिए दो शब्द तो मैं बोलता नहीं हूँ। <laughs> समझे, मतलब महाराज को कथा कहने में उत्साह है, फिर भी कुछ बोलता हूँ, तो महाराज कुछ बोले। तो दो शब्द का ना कुछ तो बोलिए, दो शब्द का मतलब इतना होता है कि अब दो ही शब्द बोलिए। एक बार किसी हर एक सन्यासी को बोला था कि he will speak some words, दो शब्द कहेंगे, तो कहा Hare Krishna. <laughs> दो शब्द कहने के लिए आपने कहा Hare Krishna बोल दिया, <laughs> हरि बोल। <laughs> भक्तों का विनोद भी अद्भुत होता है कि दो शब्द कहने के लिए कहा, फिर कुछ तो बोलिए। अच्छा एक चीज बताइए, कभी पति पत्नी का या किसी झगड़ा, स्पेशली पति पत्नी में ऐसा होता है, झगड़ा हो जाए तो पत्नी को या पति को कैसे मत, अरे कुछ तो बोलिए, मतलब बोलने में कोई बहुत बड़ा परिश्रम है क्या? ये तो नहीं कह रही हूँ ना कि कुछ ज्वेलरी लेके आए, यार कम से कम बोलिए तो सही, ऐसे चुप क्यों बैठे हुए हैं? ऐसा देखा होता है <laughs> जगत में देखा जाता है, आप मुझसे गुस्सा तो नहीं है ना? तो कुछ बोलने से व्यक्ति प्रेम करता। अभी प्रैक्टिकल देख रहे हैं, गुह्यमाख्याति पृच्छति, अपने हृदय को खोल दिए ब्रह्मा जी, तो अब भगवान से भी चाहते हैं कि वे कुछ बोलें। यहाँ पे भी इस समय कुछ बोल रहा हूँ तो कभी-कभी कुछ प्रसन्नता में कुछ भक्त लोग कुछ चैट में बोलते हैं, दिस इज गुह्यमाख्याति पृच्छति। ऑल्दो ऐसा नहीं कि कॉन्स्टेंटली बोलते हैं, लेकिन यू हियर एंड यू कुछ रुका नहीं जाता, कुछ बोलते हैं, कुछ अनुमोदन करते हैं, या कभी हाथ ऐसे ऐसे भी करते हैं, है ना? तो this is loving reciprocation starting from creation. अच्छा मान लीजिए एक इंटरेस्टिंग बात है, मान लीजिए कि ब्रह्मा जी ब्रह्म की उपासना कर रहे होते तब भी बोलते कुछ बोलिए। क्या आप ब्रह्म को, निर्विशेष ब्रह्म को कह सकते हैं आप अदभ्र करुणा है, आप पुराण पुरुष हैं, मुस्कुराइए। मुस्काएंगे कैसे? <laughs> कैसे मुस्काएगा? तो यही महाराज समझाते कि जो ब्रह्म की उपासना करेगा उसको मिलेगा क्या? अगर वो रोएगा तो उसकी आंसू भी पोंछने के लिए रुमाल भी नहीं देगा वो। ठीक है, तात्पर्य प्रभुपाद का पढ़ते हैं। भगवान, very opening line is most nice for from Prabhupada. भगवान इस भौतिक जगत के पतितात्माओं पर अत्यधिक कृपालु हैं। प्रभुपाद व्याख्या कर रहे हैं अदभ्र करुणा की।
इसलिए यह सोचना कि मैं क्योंकि भगवान से विद्रोह करके बैठा हूं तो भगवान का भजन करूंगा तो भगवान मुझे देखेंगे भी नहीं, जी नहीं, वो बहुत कृपालु हैं। और एक और बात सुन लेना, अगर आपको भक्ति में संघर्ष महसूस हो रहा है तो समझने का प्रयास कीजिए। चक्रवर्ती पाद की टीका में कहीं आप देखेंगे भागवत में ही कि जो जीव भौतिक जगत में, जो साधक भौतिक जगत में भगवान को और अधिक प्रिय है। क्यों? क्योंकि आध्यात्मिक जगत के जीवों को भगवान की प्राप्ति के लिए कभी संघर्ष नहीं करना पड़ा। व्हाट एन अमेजिंग स्टेटमेंट कि इस व्यक्ति ने मुझे प्राप्त करने के लिए प्रयास किया है, ये प्रयास ही तो भगवान देख रहे हैं और इससे you are becoming dear to Krishna. एक भक्त थे, थोड़े बीमार थे, तो बीमारी की वजह से वो भक्ति नहीं कर पा रहे थे, संघर्ष अधिक हो रहा था। अब बीमारी हट गई तो कहते बीमारी हट गई है, अब संघर्ष केवल जप करने का है बस। But please try to understand that sangharsh, that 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 struggle is the way you please Krishna more. ये मौका आपको दिया जा रहा है, बहुतों को तो ये मौका दिया ही नहीं जा रहा है। बी फॉर्चुनेट कि मौका दिया जा रहा है कि अपने मन को लगाने के लिए आप कल उठेंगे, जप करेंगे, भगवान का नाम करेंगे इत्यादि। Every day, every time you deny the interest of your senses and serve Krishna, it pleases Krishna like anything. समझे? हर बार अपने इंद्रियों का तर्पण ना करके आप कृष्ण की सेवा करते हैं, कृष्ण को बहुत पसंद करते हैं। वो संघर्ष है, लेकिन वो और कृपा प्राप्त करने का आपको साधन है। संपूर्ण विराट जगत सबों के लिए अपनी भगवत भक्ति बढ़ाने के लिए सुअवसर है। ओके, देह दिए गए हैं, इंद्रिय दिए गए हैं और इस इंद्रिय के द्वारा भगवान की सेवा करके वह अपनी भक्ति को बढ़ा सकते हैं। ये शब्द प्रभुपाद व्याख्या कर रहे हैं, उत्थाया, यानी कि जीवों की सृष्टि हो, उनको मौका मिले, वो सोते ना रहें, उनको मौका मिले अपनी भक्ति को बढ़ाने का। ठीक है, ये है उत्थाय शब्द से व्याख्या कर रहे हैं। और हर व्यक्ति इसी प्रयोजन के लिए है, भले उसको ना पता हो। भगवान अपना, क्या स्टेटमेंट है, किसी की भी काउंसलिंग कीजिएगा तो ये समझ लीजिए कि उसको ये बात समझानी है कि उसका जीवन का उद्देश्य भक्ति में प्रगति करने के लिए है। एक हाँ, अब दिख गए, अब बोलते हैं उनको, हम नाम नहीं रख रहे। एक भक्त बोल रहे थे, प्रभु जी हम इस दलदल से बाहर निकलना चाहते हैं। पहले हम हमने कहा एक चीज बताओ कि दलदल में निकलने से पहले आपको रस्सी पकड़नी पड़ेगी, अग्रीड? तो रस्सी छोड़ करके दलदल से बाहर नहीं निकल सकते ना। <laughs> अब रस्सी छोड़ दे, दलदल से कोई बाहर निकले, कहते अच्छा अब रस्सी फेंको, तो ये क्या लॉजिक है? नहीं, लॉजिक ये है कि आप रस्सी फेंकी जाएगी और जब रस्सी को पकड़ेंगे और खींचे जाएंगे बाहर तो आपको खिंचाव महसूस होगा। महसूस होता है आपको क्लास में आने के बाद खिंचाव कुछ, कि हम लोग खींच रहे हैं भगवान की ओर, तो भागवत भक्ति करो, जप करो। अग्रीड?
वो खिंचाव अच्छा है कि बुरा है? क्योंकि वह जैसे ही उस रस्सी का खिंचाव छूटा, फिर दलदल खींच रही है आपको नीचे। समझ गए? वो दलदल खींचने के लिए ही है, और रस्सी छोड़कर दलदल से बाहर निकलने का प्रयास करेंगे तो क्या होगा, जानते क्या होता है? और धंसेंगे। जित आपने पता होना चाहिए, दलदल में अगर फंस गए तो आपको हिलना नहीं होता है, अगर हिले रस्सी के बिना तो और धंसेंगे। पता होना चाहिए बात, पता है आपको? नहीं पता तो समझ लो यहाँ पे। तो रस्सी पकड़िए और बाहर से रस्सी आती है, वो खींचेगा, उधर से भी खिंचाव हो रहा है और इधर से भी खिंचाव होगा, और खींच करके बाहर निकाल देंगे ताकि आप दूसरे लोगों को रस्सी फेंक सकें। अग्री, क्योंकि आपको भी फेंकी थी किसी ने। तो पॉइंट इज, किसी की भी काउंसलिंग कर रहे हैं, और मैं भी करने का प्रयास करता हूँ, इसको ये समझाने का प्रयास करता हूँ कि आप अपने भौतिक एडजस्टमेंट से और भौतिकता में धंस जाएंगे। That is not the solution. Solution is Krishna consciousness. भगवान अपना विस्तार अनेक पुरुषों में करते हैं जो या तो स्वांश होते हैं या विभिन्न अंश। स्वांश मतलब विष्णु विस्तार और विभिन्न अंश मतलब हम सब लोग। व्यष्टि आत्माओं वाले पुरुष उनके विभिन्न अंश हैं, जैसे हम सभी लोग, जबकि स्वांश साक्षात भगवान होते हैं। स्वांश सेव्य होते हैं, स्वामी होते हैं, और विभिन्न अंश आनंद तथा ज्ञान के सर्वोच्च स्वरूप के साथ दिव्य आनंद के आदान प्रदान हेतु सेवक होते हैं। मतलब जीवात्माएं भगवान विष्णु स्वरूपों की सेवा करने के निमित्त होती हैं और इसमें वो सुखी रह सकती हैं। मुक्तात्माएं बिना भौतिक कल्पित विचारों के सेव्य तथा सेवक के आनंद में आदान प्रदान में सम्मिलित हो सकती हैं। ये समझ में आया? ये कल्पना है कि मैं अपने देह और अपने मन को संतुष्ट करके संतुष्ट हो जाऊंगा। दिस इज कॉल्ड मनोगत इच्छाएं। प्रजहाति यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगता, जो मन में लॉज्ड हैं। हम, हम गोलगप्पा खाकर सुखी हो जाएंगे, नहीं, ये तुम्हारे मन की इच्छा है। गोलगप्पा तुमको टच नहीं करता, गोलगप्पू <laughs> आपको, you are stupid, मतलब we are, I am stupid कि हम सोचे कि खा के, ये खा के, ये सो कर या छू करके ये सब संतुष्ट हो जाएंगे। ये सब मनोगत इच्छा है, इसका कोई मतलब नहीं है। सपने में पानी पीने से प्यास बुझी है किसी की आज तक? नहीं। तो ये मनोगत इच्छा होती है। उसी प्रकार से तो वो इस तरह की नौटंकी, इस प्रकार के इल्यूजन को छोड़ करके वो समझते हैं कि हम कृष्ण की सेवा करके सुखी होंगे। जैसे कोई हाथ गुलाब जामुन पकड़े, वाह वाह क्या टच है, वाह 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 वाह, वो उसको पकड़ा रहे तो, तो क्या होला, कुछ नहीं। तो ये तो कल्पना है ना कि हाथ को पकड़े रहोगे, हाथ से तुम गुलाब जामुन पकड़े रहोगे तो उसका रस का शोधन कर लोगे, आंख कहेंगी मुझे बड़ा अच्छा लगा, मुझे तो अब हम भरी आंख में, दो आंख में से गुलाब जामुन लटका कर चले के वाह वाह कमल नयन, <laughs> तो कमल नयन लग रहे हैं। नॉट इमेजिन योरसेल्फ, चश्मा तो लगाए होंगे, इमेजिन कि यहाँ पे आप एक गुलाब जामुन दो लटका लीजिए, <laughs> उसके बाद वाह वाह बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये सब कल्पना है कि नहीं? आप लोग हंस रहे हैं, लेकिन यही तो जगत में जीव कर रहा है। अगर थोड़ी सी भी इंद्रिय तृप्ति कर रहे हैं, तुम वही काम कर रहे हैं, मैं वही काम कर रहा हूं, इसे गुलाब जामुन को आंख आंख में बांध करके बैठ जाना, वाह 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 बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ा टेस्टी बड़ा टेस्टी। <laughs> Is it not?
यही हास्यास्पद बात है। तो जो मुक्त पुरुष हैं वो सब नौटंकी नहीं करते हैं, वो गुलाब जामुन को पेट में डालते हैं, अर्थात कृष्ण की सेवा करके सुखी होते हैं। वो जानते हैं, वो जानते हैं, अनुभव करते हैं और श्री कृष्ण की सेवा करते हैं। डरते हैं कि भगवान हम ये, ये, ये गुलाब जामुन को आंख में टांग करके घूमने की गुलाब गलती ना करें और इस प्रकार से दुनिया में घूमता हुआ अपनी बेइज्जती ना कराऊं। प्लीज गिव मी ज्ञान चक्षु, नॉट गुलाब जामुन चक्षु। समझ में आ गया ना गुलाब जामुन चक्षु? कितना स्टूपिड लगेगा ना व्यक्ति, बहुत बीटेक है, एमटेक है, ये है वो है, लेकिन आंखों में गुलाब जामुन बांध के घूम रहा है। समझ गए ना? बहुत योग्यता है, पीएचडी किए हुए हैं, सब कुछ किए हैं, लेकिन इंद्रिय तृप्ति नहीं छोड़ पा रहे। तब ओके, <clears throat> सेव्य तथा सेवक के बीच ऐसी दिव्य आदान प्रदान का विशिष्ट उदाहरण गोपियों के साथ संपन्न उनकी रासलीला है। अब देखो प्रभुपाद का तात्पर्य कहाँ जाता है। गोपियां अंतरंग शक्ति की सेवक अंश हैं, मतलब अंतरंग शक्ति की विस्तार हैं और वह सेवक हैं। अतएव रासलीला नृत्य में भगवान के सम्मिलित होने को कभी भी पुरुष तथा स्त्री के संसारी संबंध जैसा नहीं मानना चाहिए, जिसमें वे एक दूसरे की इंद्रियों को संतुष्ट करके अपनी इंद्रियों को संतुष्ट करने का बेसिकली प्रयास करते हैं। तुम मेरी इंद्रियों को संतुष्ट करो और मैं तुम्हारी इंद्रियों को संतुष्ट करूं। प्रत्युत भगवान तथा जीवों के मध्य विचारों के आदान प्रदान की यह सर्वोच्च सिद्धावस्था है। गोपियां कृष्ण को सुखी करना चाहती हैं और कृष्ण गोपियों को सुखी करना चाहते हैं। इंद्रिय तृप्ति नहीं करना चाहते हैं, सुखी करना चाहते हैं। भगवान पतितात्माओं को जीवन की इस सर्वोच्च सिद्धि के लिए अवसर प्रदान करते हैं। तो ये व्याख्या प्रभुपाद की आई कैसे? उत्थाया, जो जीव इस जगत में गुलाब जामुन आंखों में बांध करके चल रहा है, गधा नंबर वन, जो एकदम निम्न है, जिसे कोई पूछ नहीं रहा है, उसको भक्ति करके देह मिलेगा, उसको भक्तों की संगत मिलेगी तब ना भक्ति करेगा। उसको यह योग्यता दे दी जाए कि वह भगवान की रासलीला में प्रवेश करे। ये उत्थाय करता है, ये प्रभुपाद समझा रहा है। इसलिए सृष्टि करो ताकि कुछ जीवों को ऐसा मौका मिल जाए कि वो इतने योग्य हो जाएं कि वह गोलोक वृंदावन में भगवान की रासलीला में समय प्रवेश करने के लिए समर्थ हो जाए। ये उत्थाय का अर्थ है। क्या देख रहे हैं, मैं जब प्रभुपाद का तात्पर्य पढ़ा, मैंने कहा ये अमेजिंग पर्पट नहीं। आप लोग अजय बताओ, कोई व्यक्ति है जो अमेज्ड ना हुआ हो प्रभुपाद के तात्पर्य से? मतलब अमेजिंग ना कि एक शब्द उत्थाय की व्याख्या प्रभुपाद क्या कर रहे हैं, अमेजिंग। और देखिए हम लोग सुनते हैं शास्त्र से, Radha Krishna स्थलम लभेत, ये जो बत्तीस अक्षर का Hare Krishna मंत्र है, जो इसका नाम जब इसको बोलता है, जप करता है, उच्चारण करता है, वह Radha Krishna के स्थल को लाभ करता है। वहां जाकर के पान की दुकान खोलेगा। Maybe if you want to serve the pan to Krishna, but maybe if that is a service, I have no idea. लेकिन पान की दुकान का वर्णन गोलोक में ऐसे नहीं है, मुझे नहीं लगता। मैं हो भी सकती है, गांव है, हो सकता है, वो भी हो सकता हो, but I have no idea. But Golok की प्राप्ति कर ले, ऐसी सृष्टि करवाई है हमसे, ऐसी सृष्टि करवाई है कि लोगों को गोलोक की प्राप्ति करने का मौका मिल जाए।
आहा, कल्याण प्रभु, क्या कह रहे हैं आप? कह रहे हैं ब्रह्मा जी, कह रहे हैं ब्रह्मा जी केवल अपने लिए कह रहे हैं कि बाकी लोग के लिए कह रहे हैं? अगर अगर अपने के लिए कह रहे हैं तो फिर सृष्टि की बात ही क्यों करते भाई साहब? तो ये आप प्रश्न इसलिए कर रहे हो कि ब्रह्मा जी ने आपके बारे में भी सोचा है। उत्थाया मतलब पूरे विश्व विजयाया, विश्व उत्थाया सभी के लिए भाई साहब, सबके लिए। वैसे ब्रह्म संहिता समझ लेना चाहिए कि ब्रह्मा जी सृष्टि जरूर की है, लेकिन तपस्या करके उनको मालूम हो गया कि उनका स्वरूप गोपी का है। जब ब्रह्म संहिता पढ़ा, जब मुझे ब्रह्म संहिता समझ में आए कि सब लोग भगवान से प्रार्थना करना कि मुझे समझ में आए तब मैं आपको समझाऊंगा तो दिखा दूंगा। मुझे भी पूरी तरह समझ में नहीं आई है, अभी तक नहीं आई, जब आ जाएगी तो समझा दूंगा। लेकिन उसमें लिखा हुआ है, ही रियलाइज्ड, वहाँ पे तात्पर्य में बताया गया कि उनको समझ में आ गया कि उनका स्वरूप गोपी का है, ब्रह्मा गोपी, लेकिन पुरुष शरीर में, वो भी चार मुख वाले। एनी how, point is कि केवल अपने लिए नहीं, जो प्रेमी जीव होगा केवल अपने लिए मांगेगा। क्या बात करते हैं आप। उत्थाय मतलब सभी जीवों के लिए, सभी जीवों के लिए मौका मिले। अब समझ में आ रहा है कि ब्रह्मा जी सभी तीनों लोगों का उपकार करने वाले हैं। ब्रह्मा जी को संपूर्ण विराट जगत की व्यवस्था का भार सौंपा गया है, अतएव वे भगवान से आशीर्वाद मांगते हैं जिससे वे अपने इस कार्य को संपन्न कर सकें। तो ये तो बोला स्पष्ट बात है। कोई भक्तों का प्रश्न देख लेता हूँ, कोई प्रश्न? क्या सतयुग और त्रेता युग के भक्तों को भगवान श्री कृष्ण की दिव्य लीलाओं के बारे में, भगवान श्री कृष्ण की दिव्य लीलाओं के बारे में जानते थे? अच्छा प्रश्न। देखिए, अम्बरीश महाराज सतयुग में आए थे और उनसे उनके बारे में क्या बोलते हैं? सवय मनः, क्या बोलिए? कृष्ण पादारविंदयो वाचांसी वैकुंठ गुणानुवर्णने। सबसे पहले अपने मन को उन्हें कृष्ण के चरणों में अर्पित किया। स्पष्ट है? तो यानी कृष्ण की लीलाओं को सतयुग में भी लोग जानते हैं। ऐसी बात नहीं कि भगवान श्री कृष्ण जब पुराना पुरुष है तो सबको जानते हैं। ब्रह्मा जी के कलयुग में पैदा हुए थे। <laughs> ब्रह्मा जी के कलयुग में पैदा हुए हैं। तो ब्रह्म, वैसे भी आपको पता होना चाहिए कि ये चार युग केवल पृथ्वी में होते हैं, देवलोक में नहीं होते हैं। तो जब ब्रह्मा जी को पता है तो सतयुग के लोगों को भी पता ही है। और ये त्रेता युग के भक्त तो भगवान कृष्ण की लीला में है ही। आप क्या बात करते हो? त्रेता युग में तो भगवान कृष्ण आते ही हैं, ऐसा भी तो आते ही हैं। तो उनकी लीलाओं में जानने का क्या मतलब है? लीला में रहते ही है वो। किसमें? अरे भगवान कृष्ण आते हैं तो त्रेता, त्रेता युग में आते हैं कि नहीं आते हैं? तो उसमें तो जान, तो जानते ही हैं। तो भगवान कृष्ण का यश हमेशा विद्यमान रहता है। ये बात कैसे समझते हैं? क्या सब, क्या बात कैसे समझते हैं आप लोग? वेदांत सूत्र की तरह प्रश्न मत कीजिए। Does it mean that we can become more dear to Krishna than Nitya Siddha Vaishnavas? We don't feel like this. ये नहीं बोलना है, ये नहीं सोचना कि हम नित्य सिद्ध वैष्णव से अधिक प्रिय हैं, ये नहीं। हमें तो ये भाव रखना है कि हम लोग तो पतित हैं, लेकिन भगवान की तरफ से बात यह है कि भगवान को ये प्रिय हैं अधिक, इन द सेंस कि उनके संग संघर्ष कर रहे हैं इस दृष्टि से। ऐसा हमको नहीं सोचना चाहिए कि हम, हम लोग गोलोक के पार्षदों से अधिक प्रिय हैं, वो बात नहीं सोचना है। समझना चाहिए कि किस तरह से बोली जा रही बात। हमारा सब इस दृष्टि से अधिक प्रिय है कि हमें उन, उन लोगों को कभी संघर्ष नहीं करना पड़ा, वो, वो कभी बेचारे नहीं रहे हैं। I would put it like this, हम लोग बेचारगी में हैं, बेचारे इतनी सारी परेशानी में होते हुए भी पिट रहे हैं माता पिता से या अन्य लोगों से या <laughs> परेशानी झेल रहे हैं, पिट रहे हैं अपने अनर्थों से, फिर भी मेरे को पुकार रहे हैं। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अब इसको मैं समझा देता हूँ। भगवान ने कहा था जो व्हाट इज दैट, महात्मानस्तु माम पार्था दैवीं प्रकृतिमाश्रितः भजन्ते अनन्य मनसो ज्ञात्वा भूतात्मव्ययम, है ना। तो जो महात्मा लोग हैं बिल्कुल अनन्य भाव से भजन कर रहे हैं तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अपि चेत सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाग साधुरेव समन्तव्य सम्यक व्यवस्थित हिस्सा। जो अनन्य भाव से भजन कर रहा है और फिर भी दुराचार ही हो जा रहा है, मतलब अनर्थ उसको परेशान करना है, फिर भी तभी हो रहा है ना, तो उसको भी वैसा ही साधु मानो जैसा कि महात्मा, समझे उस अर्थ में। तो जो व्यक्ति संघर्ष भी कर रहा है लेकिन भगवान की प्राप्ति का प्रयास कर रहा है, वह भी भगवान को बहुत प्रिय है, क्योंकि उस, उस वह संघर्ष होने के बावजूद भी भगवान की भक्ति को नहीं छोड़ रहा है, like that because of his determination. Example से कैसे समझा जाए कि ब्रह्मा जी गुणों से प्रभावित होंगे? ये प्रश्न अभी अपने एग्जाम्पल से समझ लो, आप गुणों से कैसे प्रभावित होते हो, आप खुद ही किसी एग्जाम्पल हैं। और अभी शायद आप नौकरी नहीं कर रहे हैं, नौकरी करना और उसके बाद भी ना गुण प्रभावित करे तो शादी कर लेना, उसके बाद देखना कि कितना गुणों से प्रभावित होते हैं। और उसके बाद अगर और भी ना समझ में आए तो फिर बच्चे भी कर लेना। मैं आपको बहुत सारे शाप नहीं देना चाहता, लेकिन मैं बता रहा हूँ, है ना, गुणों का प्रभाव। और नहीं दिख रहा है तुमने माता पिता को देख लेना कैसे गुणों के प्रभाव में हैं। प्रश्न किए तो मैंने शायद मुझे डायरेक्टली आपने बताना था एग्जाम्पल दें तो एग्जाम्पल तो आपके आसपास सभी जगह है, लोग भौतिकता में लगे हुए हैं और भगवान को भूले हुए हैं। शिव जी का देवी वाला श्लोक का रेफरेंस क्या है? पद्म पुराण। कृष्ण को द्वापर में आते हैं, तब उससे पहले नहीं आते हैं। ये क्या, अरे यार आप बोर कर रहे हो। ब्रह्मलोक की प्रलय के बाद तो नए ब्रह्मा जी आते हैं, तो ये कौन से ब्रह्मा जी हुए? अच्छा ये आप नए व्यक्ति आए हैं, आज आते ही आप भागवत पढ़ाने लग गए। <laughs> ये नए भागवत पढ़ाने लग गए कि ब्रह्मलोक की प्रलय के बाद नए ब्रह्मा जी आते हैं। ये कहाँ से सुन लिया आपने? कल आप नए होंगे, कल आप नए होंगे, आप वही होंगे ना। सोने के बाद आप नए होते हैं। <laughs> You may feel fresh but not new. आपने कभी बोला कि आई फील न्यू, <laughs> सोने के बाद जब उठते हैं तो बोलते हैं न्यू नहीं, यू फ्रेश। तो ब्रह्मा जी फ्रेश उठते हैं। ब्रह्मा जी प्रकट होना है, लेकिन इसका मतलब वो नहीं कि दूसरे जीव हो, एक ही, एक पूरे ब्रह्मा जी के जीवन में पूरे एक ही ब्रह्मा जी रहते हैं। सॉरी क्षमा कीजिए, पूरे ब्रह्मा जी के जीवन में वो एक ही ब्रह्मा जी रहते हैं, वो अलग अलग ब्रह्मा नहीं होते हैं।
आप पता नहीं क्या बोल रहे हैं आप, इतना सच रियलाइज्ड बात कहाँ से बोलते हैं? हम्म, कहाँ से बोलते हैं? अरे यार ये लिखा हुआ सामने नहीं, वहां से बोलता हूँ। प्रश्न है कहाँ से बोलते हैं? ये भागवत सामने लिखी वहां से बोलते हैं। ये आज तक नहीं समझ पाए। धनंजय प्रभु हमको बड़ा बड़ा दुख दिया आपने। इसका मतलब है कि आप ये कहते हो कि मैं अप्रमाणिक बोल रहा हूँ, सब कुछ जो कुछ बोल रहा हूँ आप भागवत के सामने हाथ रख करके बोल रहा हूँ, भागवत से तो बोल रहा हूँ, आप कहते हो कहाँ से बोल रहे हैं? <laughs> अब बताइए दुख लगेगा कि नहीं लगेगा? कितना दुख दिया आपने मेरा। <laughs> हम सामने रख करके बोल रहे हैं तब भी कहते हैं कहाँ से बोल रहे हैं। शर्म नहीं आती बोलते हुए आपको ऐसे? भक्ति का साधन कितना स्ट्रांग है कि पतित आत्मा पापी जीव को भी गोपियों और भगवान के आदान प्रदान के स्तर तक पहुंचा दे। अच्छा, कमेंट, कमेंट और क्वेश्चन मार्क। हाँ ये है, देखिए बहुत सिंपल सी बात है, थोड़ा समय है मैं लेके के बोल दे रहा हूँ, पता नहीं दिन कौन सा है, फिर समझिए। बहुत अच्छा एग्जाम्पल आया था, रेफरेंस आया था मेरे को। आप किसी बहुत उच्च स्तर पे जाना चाहते हैं किसी बिल्डिंग पे, और मान लो सौ माले की बिल्डिंग है, तो इसमें अब सौ माले पे कौन चढ़ने का दम रखता है? जो लोग कच्चा सलाद खा रहे हैं उनकी दम है सौ माला पे चढ़ने की? <laughs> नहीं प्रभु जी ना है तुंग विद्या माता जी <laughs> अब चढ़ लेंगे सौ माला पे, तो भाई अब इस पे तो कोई नहीं चढ़ पाएगा। पहले हाथ खड़ा किया, सीढ़ी पे क्या चढ़ेगा? मान लो सीढ़ी एकदम क्लीन है, अच्छा मैं कहूँ कि भाई लिफ्ट पे बैठ गए तो और कोई यहाँ पे मोटू है क्या? उधर कोई मोटू व्यक्ति दिखे, कोई मोटू बुड्ढू बुड्ढू मोटू नहीं दिख रहे हैं, सब यंग लोग हैं यहाँ पे। कोई बूढ़ा व्यक्ति भी हो या एकदम सोचिए सोचिए कोई, अरे और अच्छा एग्जाम्पल, कोई व्यक्ति आप देखते होंगे अपोलो में, I think Apollo is multi storeyed, तो मान लीजिए किसी का एक्सीडेंट है, अब बहुत जबरदस्त सुनिए, किसी का एक्सीडेंट हुआ है, वो मरने वाला है, एकदम बस आधे घंटे मर ही जाएगा मान लीजिए, और इंटेंसिव केयर यूनिट एकदम ऊपर है फॉर एग्जाम्पल, बिल्कुल थ्योरेटिकल बात कर रहा हूँ। अब उसको लाए लिफ्ट पे, मरणासन अवस्था में है, और उसको मरणासन अवस्था में अंडरलाइन कीजिए, मरने वाला है, लिफ्ट पे चढ़ा दिए, सॉरी क्षमा कीजिएगा, उसको स्ट्रेचर पे डाल दिए, लिफ्ट में चढ़ा दिए, और अब वो पांच मिनट बाद ऊपर पहुंच गया। उसमें क्या प्रयास है उसका? लिफ्ट में बैठा हो चढ़ गया, क्या वो सीढ़ी पे चढ़ सकता है? तो मरणासन अवस्था में भी भगवान को ना जानते हुए भी अगर भगवान का नाम बोलता है तो संयाति पावृतमृतम तमजम प्रपद्ये। ये ब्रह्मा जी बोले कि नहीं? यस्यावतार गुण कर्म विडंबनानि नामानि ये सुविगमे सहसा सहसा विवशा गृह्णन्ति तेनैव जन्म शमलं सहसैव हित्वा संयाति पावृतमृतम तमजम प्रपद्ये। तो समझ में आ गया, यही भक्ति का प्रोसेस है। हम लोग लिटरली स्ट्रेचर वाली हालत में ही हैं, थोड़ा बहुत भक्ति कर पा रहे हैं, और ऐसे व्यक्ति को भी भगवान के नाम, भगवान की भक्ति गोलोक वृंदावन की प्राप्ति करती है। अगर यह भी सुन करके सुबह जप नहीं कर पा रहे हैं तो भैया फिर आप क्या बताएं, फिर तो गंगा जी में ही कूदा <laughs> कूदो मतलब और क्या करेंगे बताइए। इतना इजी प्रोसेस है। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। बोलने में क्या दिक्कत है? बोलने में क्या दिक्कत है? बोलने के लिए तो बोल रहे हैं ना।
तीन नौ पंद्रह में स्मरण करने के लिए नहीं बोल रहे हैं और ध्यान पूर्वक जप करने के लिए भी नहीं बोल रहे हैं। कह रहे हैं कैसे भी बोल दोगे, मरते समय बोलोगे तो भगवान की प्राप्ति करोगे। अभी तो नहीं मर रहे हैं ना, प्लान तो नहीं ना कल मरने का। और कह दीजिए कि भागवत गलत है, फिर तो फिर तो हमारी जो ज्ञान है ब्रह्मा जी से श्रेष्ठ है। मैं थोड़ा डांट नहीं रहा हूँ, जस्ट एंथुसियास्टिकली बोल रहा हूँ कि भाई इससे ईजी प्रोसेस कुछ नहीं है। और महाप्रभु बोलने खाईते सुईते तथा यथा यथा तथा नाम ले देश काल नियम नाई सर्व सिद्धि होए। ही सो जनरस। आज एक शायद नए भक्त हैं, जीवन समाप्त हो जाता है ब्रह्मा जी का भी, फिर क्या हर ब्रह्मा जी एक ही स्तुतियां होती हैं हर बार? ये स्तुतियां कौन से ब्रह्मा जी की हैं? हमें लगता है आप, मेरा प्रश्न ये है कि आप कब से भागवत सुन रहे हैं? मेरे ख्याल से सुन बहुत रिसेंटली रहे हैं। वैसे अभी पहली बात तो ये चिंता मत कीजिए क्योंकि अभी हमारे ब्रह्मा जी का पचास साल बाकी हैं, उससे पहले ही आप ये सब इसी प्रश्न करने से पहले आप गोलोक पहुंच जाओगे, घबराओ मत। पर ये अभी ब्रह्मा जी का दिन चल रहा है, ये हर दिन में प्रार्थना करते हैं। ब्रह्मा जी जब दोबारा जन्म लेंगे वो बात होती नहीं, ब्रह्मा जी का दोबारा जन्म प्राय नहीं होता है। ब्रह्मा जी का प्राय जन्म नहीं होता है, ब्रह्मा जी सीधे भगवान के पास चले जाते हैं। तो वो बाकी जो प्रार्थना करेंगे वो फिर अब <laughs> वो सब सीधे गोलोक में ही करेंगे, not here. Okay, so stop here. पारायण करके रुकूंगा, जिसको जो जाना चाहते हैं जा सकते हैं, लेकिन पारायण करके रुकेंगे। shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।